Good morning future officers, my name is Jitendra Chaudhary and welcome to all of you to iTube classes. दोस्तों आज है December 9, थर्सडे का दिन है और हम लोग करने वाले हैं द Indian Express के न्यूज़पेपर की एनालिसिस। अगर अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पे हमारे पेज को जाके ज़रूर फॉलो करें, itube classes underscore U P S C। आज की जो सबसे पहली न्यूज़ है बहुत ही अनफॉर्चुनेट न्यूज़ है, जहां पे हमारे पहले chief of defence staff mister general Bipin Rawat और इनकी पत्नी और उसके साथ 13 और लोगों की अनफॉर्चुनेट तरीके से डेथ हो गई, क्योंकि जिस हेलीकॉप्टर में चॉपर में वो ट्रैवल कर रहे थे वो क्रैश हो गया। बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट है। इंडिया के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे। एक्चुअली इनसे पहले ये पोस्ट थी ही नहीं, पहली बार इस पोस्ट को क्रिएट किया गया और पहली बार इनको बनाया गया था। अब इस मामले में भी बड़ा एक डाउट है और कंफ्यूजन है कि अगले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन रहेंगे, क्योंकि इनका कोई भी, अ, जूनियर नहीं है बेसिकली। तो आर्मी में ऐसा होता है कि जो सेकंड इन कमांड होता है उसको प्रमोट कर दिया जाता है अगर किसी केस में सीनियर या जो चीफ ऑफ कमांड होता है वो अगर डिस्पोज हो जाते हैं या डेथ हो जाती है, अनअवेलेबल, अनअवेलेबल होता है, इनकैपेबल होते हैं, लेकिन यहाँ पे इनका कोई सेकंड इन कमांड ही नहीं है। तो ये, अ, फ्यूचर में देखना रहेगा कि इनकी जगह किसको चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनाया जाता है। यहाँ पे एक सर्वाइव भी किया है, इनका नाम है, अ, ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह। इनको इसी साल शौर्य चक्र मिला था इंडिपेंडेंस डे पे, क्योंकि एक ये भी किसी हेलीकॉप्टर में ही, अ, अ, उसको, अ, चला रहे थे और लाइट कम्बाट हेलीकॉप्टर था, वो एयरक्राफ्ट था जो कि 10,000 फीट से नीचे की तरफ गिर गया था। इन्होंने बिल्कुल अपने काम को रखा, कंपोजर को रखा और फाइनली उसको कंट्रोल में किया। उसका इंजन फेल हो गया था। उस समय भी इनको काफ़ी इंजरी आई थी और अपनी you know बहादुरी के लिए और अपने दिमाग को कंट्रोल में रखने के लिए, कामनेस के लिए इन्होंने, अ, इनको जो है शौर्य चक्र मिला था इंडिपेंडेंस डे पे। तो अभी ये हॉस्पिटल में है, काफ़ी क्रिटिकल कंडीशन में है। अ, लेट्स होप कि ये जल्दी जो है ठीक हो जाएं। और जहाँ तक इस हेलीकॉप्टर की बात है तो आज के जो एक्सप्लेन्ड सेक्शन है ना, आज के एक्सप्लेन्ड सेक्शन में इस हेलीकॉप्टर के बारे में ही बता रखा है कि जिसमें रावत जी की डेथ हो गई है। दोस्तों ये जो हेलीकॉप्टर है ना, इस हेलीकॉप्टर को कहा जाता है M I seventeen V five. ये जो हेलीकॉप्टर हम लोगों ने खरीदा है ये रशियन मेड है, तो रशिया की कंपनी से हम लोगों ने खरीदा था। और गेटिंग दिस पॉइंट, तो 2008 में हम लोगों ने अस्सी eighty M I seventeen V five medium lift helicopter का ऑर्डर दिया था और फाइनली ये हमें बाद में मिला। उसके बाद 150 हेलीकॉप्टर का और भी ज़्यादा हम लोगों ने ऑर्डर दिया। ये जो हेलीकॉप्टर होते हैं ना दुनिया में, ये सबसे मॉडर्न हेलीकॉप्टर में से माने जाते हैं।
इसके कई सारे वेरिएंट होते हैं। एक वेरिएंट ऐसा होता है जिसमें 36 सीट्स होती हैं, तो मतलब सैनिकों को लेके जाया जा सकता है। एक वेरिएंट ऐसा भी होता है जिसमें सामान को लेके जाया जा सकता है। तो अलग-अलग तरीके के इसके वेरिएंट्स होते हैं लोग। लेकिन जो ये वाला वेरिएंट था ये था आपका एम आई एटीन सेवनटीन। इसको चलाने के लिए एक्चुअली तीन लोगों की ज़रूरत पड़ती है। एक यहाँ पे आ, मेन कैप्टन होते हैं जो इसको चलाते हैं, उसके अलावा आ, उनके साथ जो है वो एक दूसरे को पायलट होते हैं और एक को पायलट के साथ भी एक और पायलट होते हैं जिसे फाइट इंजीनियर कहा जाता है। तो तीन लोग मिला के जो है इसको चलाते हैं। उसके बाद इसमें कितने राउंड वगैरह होते हैं ये आपके लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। इसकी जो कॉकटेल होती है दोस्तों वो ग्लास की बनी हुई होती है। उसके अलावा ए, इसकी जो मैक्स वो इसकी जो मैक्सिमम स्पीड होती है वो होती है 250 किलोमीटर पर आवर, मतलब बहुत ही ज़्यादा स्पीड के साथ ये चल सकता है। क्रूज इसकी स्पीड होती है 230 किलोमीटर पर आवर। और एक उसमें जो है फ्यूलिंग में मतलब 6000 मीटर की ऊंचाई तक ये जा सकता है और एक बार अपनी टैंकी को फुल करने के बाद जो है 675 किलोमीटर तक उड़ सकता है। उसके साथ ही अपना एक्स्ट्रा फ्यूल भी लेके जाता है जिसके तहत ये कम से कम 1200 किलोमीटर तक जा सकता है और 4000 किलोग्राम का मैक्सिमम पेलोड ये ले सकता है। तो ये कुछ स्पेसिफिकेशन है इस की, अगर आपको पढ़ना है तो आप इसको पढ़ सकते हो। और जहाँ तक इंडियन फ्लीट की बात है तो आपको मैंने बता दिया कि 1.3 बिलियन डॉलर का हम लोगों ने रशिया के साथ ये डील किया था। 2018 में पहली बार डील हुई थी और 2013 में इनकी डिलीवरी शुरू हो गई थी। 2019 में चंडीगढ़ में इनकी रिपेयरिंग वगैरह के लिए हम लोगों ने अपना बेस बनाया था, तो चंडीगढ़ में इनकी रिपेयरिंग का बेस है, वो भी आप थोड़ा सा यहाँ पे देख सकते हो। उसके अलावा कुछ और एक्स्ट्रा न्यूज़ आपको पढ़नी है तो आप वो भी पढ़ सकते हो कि एक्चुअली अभी तक इसमें किसी तरह की कोई भी मिस्टेक नहीं थी, कोई भी टेक्निकल दिक्कत अभी तक आई नहीं है। पहली बार ऐसा हुआ है कि इसमें कोई इस तरह की दिक्कत आई और इस तरह का एक्सीडेंट हो गया। कम से कम 50 कंट्रीज़ में इस हेलीकॉप्टर को यूज़ किया जाता है, अफगानिस्तान की आर्मी में भी यूज़ किया जाता है, रशिया में तो यूज़ किया ही जाता है, और भी उसके अलावा बहुत सारी कंट्री हैं जहाँ पर इसको यूज़ किया जाता है। अब ऐसा भी नहीं है कि इंडिया में पहली बार इस तरह के जो है एक्सीडेंट हुए हों, इससे पहले भी होते आए हैं। 1952 में भी हुआ था, 1963 में हुआ था, 93, 97, 2001 और 2019 में भी हुआ था। इसमें कई इंसिडेंट ऐसे हुए जिसमें आ, कुछ लोगों की जान चली गई, लेकिन कुछ में जो है कुछ लोग ने सर्वाइव भी कर लिया था। तो बेसिकली बहुत ही एक अनफॉर्चुनेट सा इंसिडेंट रहा है। एग्जाम के पर्सपेक्टिव से आई डोंट थिंक सो कोई एग्जाम में इस तरह की चीज़ें पूछेगा वो हेलीकॉप्टर वगैरह के बारे में, लेकिन फिर भी आउट ऑफ क्यूरोसिटी मैंने आपको ये थोड़ा सा बता दिया है। उसके अलावा वो सक्सेशन की बात मैंने आपको पहले ही बता दी कि जो हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे पहले ही थे। ये सिर्फ चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ दोस्तों, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ना ये कोई मिलिट्री पोस्ट नहीं होती है टू बी ऑनेस्ट, क्योंकि जब वो जनरल थे तो वो रिटायर हो चुके थे। रिटायर होने के बाद उनको चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनाया गया। इसका मतलब ये कोई मिलिट्री पोस्ट नहीं होती है, ये एक सिविलियन और ब्यूरोक्रेटिक पोस्ट होती है। ये अपने एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ध्यान रखना है। एक्चुअली जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ होते हैं ना, वो डिपार्टमेंट ऑफ मिनिस्ट्री अफेयर के अंदर सेक्रेटरी होते हैं। तो इनकी जो ऑफिशियल पोस्ट होती है ना वो सेक्रेटरी की होती है डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स के। कहने का मतलब ये होता है कि चीफ ऑफ डिफेंस का काम क्या होता है, जो हमारी एयरफोर्स होती है, नेवी होती है और जो एयरफोर्स होती है, नेवी होती है और आर्मी होती है, इसकी जो तीनों कमांडर होते हैं उनके साथ मिलके ये एक्चुअली गवर्नमेंट को सजेशन देते हैं, क्योंकि ये सेक्रेटरी की पोस्ट पे होते हैं। तो इसीलिए जब आर्मी की बात करते हैं ना, तो आर्मी में जो सेकंड मतलब जो जो हाईएस्ट रैंक पे होता है उनसे जो सेकंड इन कमांड होता है वो हमेशा ही लाइक चीफ बन सकते हैं। लेकिन चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ में तो कोई सेकंड इन कमांड है ही नहीं, क्योंकि ये तो खुद सेक्रेटरी हैं। इसी वजह से थोड़ा यहाँ पे दिक्कत है कि अगला चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो है किसको बनाया जाएगा। अगर आपको थोड़ी सी डिटेलिंग पढ़नी है तो इस में पढ़ सकते हो, मुझे लगता नहीं एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इस तरह की जो है टेक्निकल चीज़ें पूछी जाती हैं। हाँ, अगर आपको कोई डिफेंस वगैरह का एग्जाम है तो वहाँ पे पूछ सकते हैं, लेकिन UPSC वगैरह में तो I don't think so कि ये सब पूछा जाता है। खैर, तो ये एक बहुत अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है और तेरह लोगों की जान चली गई अनफॉर्चुनेटली। तो हल्का सा आपको ने, क्योंकि कल से बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है तो पहले ही आपको इन न्यूज़ के बारे में अच्छे से पता होगा। तो जो जिन लोगों की जान गई है वो पहले ही यहाँ पे ऑलरेडी मेंशनड है, आप वो देख सकते हो। बिपिन रावत जो है एक उत्तराखंड में किसी गांव से बिलोंग करते हैं, छोटा सा गांव है, लगभग नाइन्टी के लगभग लोग वहाँ पे रहते हैं, दस बीस परिवार रहते हैं हार्डली। और you know तो वो थोड़ा सा आप इनके अगर जानना चाहते हो तो आप थोड़ा गूगल वगैरह करके भी पढ़ सकते हो, लेकिन एग्जाम के पर्सपेक्टिव से जो जितना मुझे लगा उतना हम लोगों ने कर लिया है। खैर आगे बढ़ते हैं। एक नई स्टडी हुई है, उस स्टडी ने ये कहा है कि भैया अगर आप दिल्ली में रहते हो, वैसे तो अगर आप इंडिया में रहते हो, स्पेशली अगर दिल्ली में और महानगरों में रहते हो, आप अमीर हो चाहे गरीब हो, डजेंट मैटर, अगर आप अपने घर से बाहर हो तब तो आप जहरीली हवा ले ही रहे हो अपने अंदर, लेकिन अगर आप घर के अंदर भी हो तब भी आप जो है जहरीली हवा से सांस ले रहे हो, ऐसा इस स्टडी ने कहा है। ठीक है, तो डब्ल्यू एच ओ, अब यहाँ पे देखिए, डब एक होता है हमारे पास पी एम टू पॉइंट फाइव और एक होता है हमारे पास पी एम टेन। तो दोस्तों पी एम टू पॉइंट फाइव होता है ना, मतलब पार्टिकुलेट मैटर टू पॉइंट फाइव, इनका साइज इतना छोटा होता है कि ये आपकी लंग्स में घुस जाते हैं, आपकी लंग्स में घुसने के बाद वहाँ पे जमा हो जाते हैं और फाइनली आपको बीमार भी कर सकते हैं। डब्ल्यू एच ओ की जो ऑफिशियल लिमिट होती है पी एम टू पॉइंट की, वो होती है कितनी, टेन मिलीग्राम, टेन माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब। ये डब्ल्यू एच ओ की ऑफिशियल लिमिट है। इंडिया की जो ऑफिशियल लिमिट है वो कितनी है, फोर्टी। और आपको पता है कि दिल्ली में कितनी है भैया, दिल्ली में है टू ट्वेंटी नाइन। मतलब जो ऑफिशियल लिमिट है डब्ल्यू एच ओ की, उससे ट्वेंटी टाइम्स ज्यादा इंडोर पोल्यूशन होता है। इंडोर पोल्यूशन मतलब घर के अंदर, घर के बाहर तो आप इमेजिन ही नहीं कर सकते। घर के बाहर तो ये 600, 700, 800 तक चला जाता है।
और ये हर जगह पे है, मतलब अमीर भी और गरीब भी, ठीक है, झुग्गी झोंपड़ियों में भी है और ये जो बड़े बड़े हाई राइज बिल्डिंग्स हैं उनके अंदर भी है। तो इसमें किसी तरह का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, पोल्यूशन जो है किसी तरह का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। लेकिन उसके अलावा अगर आप थोड़ा सा डेटा जानना चाहते हो तो बता सकते हो कि जो ए वन पॉइंट एट परसेंट जो लो इनकम हाउसेज हैं, मतलब मीडियम इनकम हाउसेज की बेसिकली बात कर रहा है, वन पॉइंट एट परसेंट के घरों के अंदर एयर प्योरीफायर है। जो थोड़े से अमीर हैं उनके घरों में जो है twenty four point one percent air purifier लगा हुआ है। लेकिन ऑन एन एवरेज आप अमीर हो चाहे गरीब हो, डजेंट मैटर, आप जहरीली हवा में सांस ले रहे हो, इट इज़ अ फैक्ट। जो मीडियम लेवल की फैमिली है वहाँ पे 96.5% घरों के अंदर एलपीजी यूज़ होता है, और जो थोड़ी सी हायर अमीर हैं उनमें जो है 100% घरों में एलपीजी सिलेंडर यूज़ होता है फॉर द कुकिंग फ्यूल। उसके बावजूद भी इंडोर पोल्यूशन की बहुत ही ज़्यादा हद यहाँ पे हो गई है, ठीक है। वो थोड़ा सा आपने बस यहाँ पे देख लेना कि नई स्टडी कहती है। हालांकि ये कोई स्टडी आ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टडी नहीं है, क्योंकि एग्जाम वगैरह देखिए जो मेन, जैसे अगर कोई यूनाइटेड नेशन की कोई स्टडी होती है या फिर जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या फिर ना कोई बहुत रिनाउंड अगर कोई एजेंसी होती है, जब वो सर्वे करती है तब एग्जाम के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन छोटी मोटी स्टडी हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से वैसे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। No coercive action against the digital media without our approval, says Madras High Court. Digital media को लेकर सरकार ने थोड़े समय पहले जो आईटी रूल्स के अंदर चेंजेस किए थे और information technology intermediary guidelines and the digital media ethics code 2021 इनको रिलीज किया था, जिसके तहत सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, और सिर्फ सोशल मीडिया ही नहीं बल्कि जो न्यूज़ पोर्टल्स होते हैं, जो ऑनलाइन न्यूज़ पोर्टल्स होते हैं, उन न्यूज़ पोर्टल्स के ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए गए थे, ठीक है। तो उसके रिएक्शन में क्या हुआ, उसके रिएक्शन में बहुत सारे इन न्यूज़ पोर्टल वगैरह ने मिलके एक संस्था बनाई जिसे कहा जाता है डीएनपीए, और इन्होंने मद्रास हाई कोर्ट में केस फाइल कर दिया। इन्होंने कहा कि भैया सरकार ने जो नए रूल एंड रेगुलेशन पास किए हैं ये हमारे फंडामेंटल राइट्स आर्टिकल 14, आर्टिकल 91 और आर्टिकल 91 जी, मतलब right to freedom of speech and expression and right to profession, इसके अगेंस्ट में जाता है। सरकार ने कहा ऐसा कुछ नहीं है, ये लोग बकवास कर रहे हैं। मद्रास हाई कोर्ट ने कहा कि देखो अगर सरकार को कोई एक्शन लेना है इनके अगेंस्ट में तो पहले मेरी परमिशन लेनी पड़ेगी, मेरी परमिशन के बिना आप कोई भी एक्शन नहीं ले सकते। मतलब मद्रास हाई कोर्ट ने ये प्राइमी फेसिया मान लिया है कि जो नए एंड रूल एंड रेगुलेशन होते हैं ये फंडामेंटल राइट का वायलेशन करते हैं, ऐसा मद्रास हाई कोर्ट ने बोल दिया है। हालांकि अभी पूरा वर्डिक्ट नहीं सुनाया है, लेकिन सरकार को फिलहाल ये बोला है कि देखिए ये केस अभी सुनवाई में चल रहा है, तो आप कोई ऐसा फैसला मत लीजिए, फैसला लेने से पहले मेरी परमिशन लीजिए, मैं परमिशन दूंगा तो तब आप ये कर सकते हो।
ये रूल्स क्या है, रेगुलेशंस क्या है, प्रीवियसली हम इसको बहुत अच्छे से कर चुके हैं। मेरे ख्याल से हफ्ते दस दिन तक हम लोगों ने लगातार इसको पढ़ा था कि इसके हम लोगों ने प्रोविजंस भी पढ़े थे, क्रिटिसिज्म भी पढ़ा था। अगर किसी को पढ़ना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में कोई लिंक ना कोई, कोई ना कोई लिंक आपको मैं दे दूंगा, तो डिस्क्रिप्शन में जाके भी आप उन डिजिटल उसके बारे में लिख सकते हो। लेकिन फिलहाल जो है पूरा मामला यहाँ पे चल रहा था, क्योंकि ये जो मीडिया प्लेटफॉर्म है इनका कहना है कि सरकार, सरकार स्पेशली उन प्लेटफॉर्म्स को टारगेट करना चाहती है जो एंटी गवर्नमेंट आर्टिकल्स लिखते हैं, जो सरकार के पक्ष में लिखते हैं, जिसे आजकल गोदी मीडिया कहा जाता है, सरकार उनके अगेंस्ट में एक्शन नहीं लेती है, ऐसा इनका आर्गुमेंट है। अब वो कितनी सच्चाई है नहीं है वो तो आपको पता ही होगा, आप भी देखते ही हो। खैर, अगली जो न्यूज़ आती है हमारे पास आती है एनजेएसी को लेके। दोस्तों एनजेएसी का मतलब होता है national judicial appointment commission bill. इसको पहले पास किया गया था, ठीक है, 2014 में इसको अनेक्ट कर दिया गया था। पहली बात आपको ये पता होना चाहिए इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। एनएजीसी का ऑब्जेक्टिव होता है कि जो सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट्स में जजेस होते हैं उनकी अपॉइंटमेंट और उनके ट्रांसफर, भैया उसमें गवर्नमेंट का भी हाथ होना चाहिए। इस समय हम लोग कोलेजियम सिस्टम को फॉलो करते हैं और कोलेजियम सिस्टम में सरकार की कोई भी पार्टिसिपेशन नहीं होता है। कोलेजियम सिस्टम को कहा जाता है दैट जजेस आर अपॉइंटिंग अनदर जजेस, तो सरकार का यहाँ पे कोई रोल है नहीं। सरकार कहती है कि भैया हम लोगों को जनता ने चुना है तो इनकी अपॉइंटमेंट में ट्रांसफर में हमारा भी अधिकार होना चाहिए, जिसके लिए उन्होंने एनजेएसी मतलब नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन का बिल जो है पास किया था। सुप्रीम कोर्ट ने उस बिल को नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया, ये कह के कि भैया ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग नहीं है, ठीक है, तो उसको नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पास ये पावर होती है वो किसी भी कानून का जुडिशियल रिव्यू कर सकती है। जुडिशियल रिव्यू करने के बाद उसको वहां से हटा दिया गया। सरकार ने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा अगर सरकार जजेस की अपॉइंटमेंट के अंदर, ट्रांसफर के अंदर अगर हस्तक्षेप करेगी, इंटरफेरेंस करेगी, तो इससे हमारी जुडिशरी की ट्रांसपेरेंसी पे, जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को खतरा हो सकता है। वो सारे का सारा मामला वहां पे हो गया था। तो इस समय सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट्स में एक कोलेजियम सिस्टम होता है। सुप्रीम कोर्ट का कोलेजियम सिस्टम ये डिसाइड करता है कि कौन से वकील को, कौन से लॉयर को एज अ जज अपॉइंट किया जाएगा, कौन से हाई कोर्ट के जज को कहां पे ट्रांसफर किया जाएगा, वो सारी सारी चीजें वहां पे डिसाइड की जाती हैं। कोलेजियम सिस्टम के बारे में हमें अच्छे से पता है। कमेंट सेक्शन में फटाफट ये बता दो कि सुप्रीम कोर्ट में जो कोलेजियम सिस्टम होता है उसके अंदर टोटल कितने मेंबर होते हैं, हाई कोर्ट के अंदर जो कोलेजियम सिस्टम होता है उसके अंदर टोटल कितने मेंबर होते हैं। फटाफट कमेंट सेक्शन में इसका आंसर मुझे दे दीजिए। खैर, ये मामला आपको समझ में आ गया। इस समय एक बिल पास हुआ पार्लियामेंट्री सेशन, जो विंटर सेशन चल रहा है, high court and the supreme court जजेस salaries conditions of the services amendment bill 2021, जिसमें उनकी सैलरी को बढ़ाया गया। अब उस बिल को you know पास करने के दौरान हमारे जो लॉ मिनिस्टर हैं मिस्टर रिजिजू, है ना, किरेन रिजिजू, इन्होंने कहा है कि शायद एनजेएसी बिल को दोबारा से री इंट्रोड्यूस किया जाएगा। एक बार तो सुप्रीम कोर्ट ने लात मार दी है, तो इन्होंने कहा है कि एक बार लात मार दी तो क्या हो गया, हम दोबारा से लात खाने के लिए तैयार हैं, दोबारा से हम इस बिल को इंट्रोड्यूस करेंगे, क्योंकि बहुत सारे एनजीओज, मीडिया पर्सन और इवन रिटायर्ड जजेस और सीनियर लॉयर्स सरकार से ये कह रहे हैं कि आप इस बिल को इंट्रोड्यूस कीजिए, कोलेजियम सिस्टम जो है वो परफेक्ट नहीं है, कोलेजियम सिस्टम के अंदर बहुत सारी कमियाँ हैं। ये कह रहे हैं कि ये हम नहीं कह रहे हैं, ऐसा ऑलरेडी रिटायर्ड जजेस कह रहे हैं, और वो सिर्फ कह नहीं रहे हैं भैया, उन्होंने हमें रिटर्न में दिया है, ऐसा ये कह रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आने वाले कुछ पार्लियामेंट्री सेशंस में दोबारा से एनजेसी बिल को पास किया जा सकता है। उस पर सुप्रीम कोर्ट का क्या रिएक्शन रहेगा वो बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा देखने को। आप जो है अपनी समझ से ये बताइए कि क्या इस बिल को इंट्रोड्यूस किया जाना चाहिए कि नहीं किया जाना चाहिए, क्या कॉलेजियल सिस्टम को एज इट इज छोड़ देना चाहिए या फिर यहाँ पे हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स का भी कुछ अधिकार होना चाहिए। आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। उसके अलावा देखिए ए आर आर टी के बारे में हम लोग अच्छे से बात कर चुके हैं, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी और सरोगेसी बिल। फाइनली राज्यसभा ने इसको पास कर दिया गया है, सरोगेसी बिल ने भी, और लोकसभा में तो दो तीन दिन पहले ही हो गया था, फाइनली ये राज्यसभा में भी पास हो गया है। इसका मतलब अभी इसको लागू किया जाएगा। ये पूरे का पूरा बिल क्या है, इसके लिए मैंने एक एक्सप्लेन्ड सेक्शन भी बनाया था और हम लोगों ने एडिटोरियल में भी इसको डिस्कशन किया था। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जाके उसको देख लेना। बड़े जबरदस्त तरीके से हम लोगों ने इसको इंट्रोड्यूस किया था, बढ़िया से समझाया था आपको। खैर, तो ये पूरी की पूरी चीज़ें होगी। जनरल रावत के बारे में एक दो चीज़ें इन्होंने और बता रखी हैं, जनरल रावत के बारे में थोड़ा पढ़ना है तो आप इसको पढ़ सकते हो, ठीक है। Celebrated soldier, first C D S and all that, वो सारी की सारी चीज़ें आप यहाँ पे आसानी से जाके पढ़ सकते हो। खैर खैर तो एक और ऐसा ही कोई छोटा मोटा सर्वे हुआ, कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है। आ, सर्वे कहता है कि children in primary classes failing behind grade, तो मतलब जो छोटे बच्चे हैं थर्ड क्लास के और फिफ्थ क्लास के, वो बच्चे क्योंकि दो साल से स्कूलों में गए नहीं हैं, इसकी वजह से उनकी जो लर्निंग एबिलिटी है, खासकर इंग्लिश को पढ़ने की, इंग्लिश को बोलने की और मैथमेटिक्स एबिलिटी काफ़ी ज़्यादा कम हो गई है। भैया कोई बोलने की बात थोड़ी है, जब हम स्कूल में एक हफ्ता की छुट्टी कर लेते हैं तो एक हफ्ते के बाद ही हमें ऐसा लगता है कि हमें कुछ आता नहीं है, हम भूल गए हैं। ये तो फिर भी दो साल हो गए, तो ऑब्वियस सी बात है कि दो साल के अंदर बच्चों बच्चे भूल गए होंगे, है ना, कोई बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात यह है कि अभी जब नए तरीके से स्कूल खुल रहे हैं दोबारा से, इसमें सरकार ऐसे कौन से स्टेप ले रही है या फिर हमारा एजुकेशन सिस्टम कौन से स्टेप ले रहा है ताकि उस गैप को कवर किया जा सके। वो भूल गए होंगे ये तो बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है, लेकिन उसको कैसे रिकवर करना है ये यहाँ पे सोचने की बात है। इसके बारे में हम लोग कई बार डिस्कशन कर चुके हैं एडिटोरियल वगैरह के थ्रू, राइट। खैर आगे बढ़ते हैं।
देखिए, जो परसों वाली एनालिसिस में मैंने आपको क्या करवाया था, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का क्रिटिकल एनालिसिस हम लोगों ने किया था कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के अंदर कौन-कौन सी कमियां हैं। सबसे बड़ी जो कमी नजर आई थी वो ये आई थी कि इसका जो डेटा को कलेक्ट करने का तरीका है ना, वो थोड़ा सा गड़बड़ है। लेकिन जो हमारा नेशनल सैंपल सर्वे होता है, इसका जो, जो डेटा कलेक्ट करने का तरीका होता है वो बहुत डिटेल्ड होता है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का उतना डिटेल्ड नहीं होता, जिसकी वजह से इन दोनों के डेटा में काफ़ी ज़्यादा डिस्क्रिपेंसी देखने को मिलती है, है ना। ये कुछ और कहता है, ये कुछ और कहता है। खासकर जो सबसे बड़ी जो डिस्क्रिपेंसी यहाँ पे नजर आई थी वो आई थी सेक्स रेशो को लेके, है ना। अकॉर्डिंग टू एनएफएससी जो है इंडिया में इस समय जो है एक, एक हज़ार ट्वेंटी महिलाएं हैं और एक हज़ार मेल्स के ऊपर, जो कि एनएसएस सर्वे के अंदर में के अकॉर्डिंग जो है इतना नहीं है। तो वो कुछ कुछ चीज़ें हम लोगों ने उसके बारे में किया था। लेकिन आज का जो एडिटोरियल सेक्शन है ये किसने लिखा है पहले आप ये देख लीजिए। इसको लिखा गया है, अरे यार मेरे पेंसिल कहाँ गया, इसको लिखा है, ये एक आईएएस ऑफिसर हैं, ठीक है, इनका नाम है मीता राजीव लोचान, ठीक है, एक आईएएस ऑफिसर हैं, तो डेफिनेटली सीधी सी बात है इन्होंने लिखा है तो गवर्नमेंट के अगेंस्ट में तो कुछ नहीं लिखा होगा क्योंकि खुद सर्विस में है। हाँ, रिटायरमेंट होने के बाद आप जो मर्जी लिखो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन जब आप सर्विस में हो, अगर आप न्यूज़पेपर वगैरह में कोई एडिटोरियल वगैरह कुछ लिख रहे हो तो आप एंटी गवर्नमेंट स्टैंड नहीं ले सकते, ये आपका कोड ऑफ कंडक्ट होता है। मतलब भैया जिस सर्विस का पार्ट हो, जिस सिस्टम का पार्ट हो, उस सिस्टम की बुराई आप नहीं कर सकते, ये एक कोड ऑफ कंडक्ट होता है, चाहे उसके अंदर लाख बुराइयां हों। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है उस सिस्टम को इंप्रूव करने की। तो जिस सिस्टम को इंप्रूव करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके पास है, अगर आप उसकी बुराई करते हो, इसका मतलब आप खुद ये कह रहे हो कि मैं अच्छे से काम नहीं कर रहा हूं, इसीलिए कोड ऑफ कंडक्ट कुछ होता है। हाँ, रिटायरमेंट के बाद लिखी वो अलग बात है। तो इनका कहना है कि भैया नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के अंदर जो भी डेटा आया है बहुत बढ़िया आया है, खासकर वीमेन एम्पावरमेंट को यहाँ पे इन्होंने हाईलाइट किया है कि वीमेन एम्पावरमेंट इंडिया में हो रहा है, चाहे वो वीमेन सेक्स रेशो को लेके हो, लाइफ एक्सपेक्टेंसी को लेके हो, चाहे इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज को लेके हो। इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी का मतलब क्या होता है? पुराने ज़माने में क्या होता था, जब भी कोई किसी की डिलीवरी करनी होती तो किसको बुलाया जाता था? गांव से किसी दाई को बुलाया जाता था। अब उनके पास कोई फॉर्मल ट्रेनिंग तो होती नहीं है। इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी का मतलब ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं की जो डिलीवरी हो रही है वो हॉस्पिटल्स में हो रही है, ये मतलब होता है। और दोस्तों जितनी इन ज़्यादा इन इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज होती हैं उतनी ही ज़्यादा सेफ्टी होती है। मैटरनल मोर्टेलिटी रेट भी कम होता है और इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट भी कम होता है। और क्योंकि इंडिया में डिलीवरीज अब हॉस्पिटल्स में हो रही हैं, इसी वजह से इंडिया में जो नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट है या फिर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है वो कंपैरेटिवली काफ़ी कम हो रहा है। इससे ये सीधा सीधा सा संदेश मिलता है कि हमारे यहाँ पे जो महिलाओं का जो हेल्थ है वो पहले से बेटर हो रहा है, यही इन्होंने कही है। दूसरी बात, वीमेन एम्पावरमेंट का एक और बहुत बड़ा इंडिकेटर होता है, वो होती है उनकी financial freedom. According to national family health survey 5, इस समय पिछले पांच सालों में महिलाओं का जो बैंक अकाउंट है जिसको महिलाएं खुद कंट्रोल करती हैं वो 53% से बढ़कर 78% हो गया है। उसके अलावा जो फैमिलीज में डिसीजन लिए जाते हैं उनकी परसेंटेज भी बढ़कर 88% से 84% से 88% हो गई है। तो ये चीज़ें क्या दिखाती हैं? ये चीज़ें यही दिखाती हैं कि हमारे यहाँ पे वीमेन एम्पावरमेंट हो रहा है, चाहे वो हेल्थ वाले मामले में हो, चाहे वो फाइनेंशियल इंक्लूजन वाले मामले में हो, और चाहे वो फैमिली में डिसीजन लेने के मामले में भी क्यों ना हो, क्योंकि पैट्रियार्की धीरे-धीरे कम हो रही है। उसके अलावा इन्होंने कुछ और चीज़ें बताई हैं कि जो फर्टिलिटी रेट वगैरह के बारे में, कोविड के बारे में इन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी है कि कोविड में इंडिया में जो फर्टिलिटी रेट है वो सिर्फ और सिर्फ 1.1% है। मतलब अगर 100 लोग इन्फेक्टेड हुए हैं तो 100 लोगों में से 1.1 लोगों की डेथ हुई है। यही परसेंटेज अमेरिका में और दूसरी कंट्रीज में ज़्यादा है। फ्रांस के अंदर 1.8% फर्टिलिटी रेट है, जर्मनी के अंदर 2.4% फर्टिलिटी रेट है। मतलब अगर वहां पे 100 लोगों को कोविड हुआ था तो उसमें से 2.5 लोगों की डेथ हो गई थी, इतनी ज़्यादा थी। हालांकि इंडिया में यह कहा जाता है कि क्योंकि इंडिया में एक यंग पॉपुलेशन है इसकी वजह से इंडिया में फर्टिलिटी रेट कम है, लेकिन आप सारे का सारा क्रेडिट यंग पॉपुलेशन को नहीं दे सकते, कुछ क्रेडिट आपको हमारी मेडिकल फैसिलिटीज़ के बारे में भी देना पड़ेगा। हालांकि मेडिकल फैसिलिटीज़ में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, इसमें किसी तरह का कोई डाउट नहीं है, लेकिन पिछले कुछ सालों में इंप्रूवमेंट हुई है, ये भी एक फैक्ट है। ठीक है, तो इसी वजह से इन्होंने आर्टिकल में मतलब यही बताने की बात कही है कि जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है उसके कुछ पॉइंट्स को क्रिटिसाइज डेफिनेटली कर सकते हो, वो तो हर चीज, वो तो हर, हर चीज को क्रिटिसाइज कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप हर चीज को इग्नोर नहीं कर सकते। जो उसके पॉजिटिव पॉइंट हैं वो भी आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे। इसका मतलब आपके एग्जाम वगैरह में अगर क्वेश्चन आता है तो आप नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 जो अभी रिसेंटली हुआ है इसके डेटा को वहां पे मेंशन कर सकते हो, नंबर आपको फुल ऑन फुल मिलेगा। ठीक है, एक और एडिटोरियल सेक्शन है, देखिए इसको मैं आपको सेपरेटली एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि ये इसके अंदर इतनी ज़्यादा छोटी-छोटी टर्म्स यूज़ कर दी गई हैं, एक एक टर्म को एक्सप्लेन करने जाऊंगा तो फिर आपको 3 घंटा लग जाएगा। इसके अंदर बहुत सारे, देखिए मैं यहाँ पे लेकिन आपको सजेशन दूंगा, आपको सजेशन दूंगा कि आपके जो इकोनॉमी के नोट्स हैं वहां पे जाके आप इन टर्म्स को पढ़िए, अगर आपने पहले नहीं पढ़ा है तो। अगर आपने अपने नोट्स नहीं बनाए हैं तो फिर आप इन टर्म्स को गूगल कीजिए, वहां से समझिए, नोट्स के अंदर लिखिए और फिर आप इसको समझने की कोशिश करिए। बहुत सारी छोटी-छोटी टर्म यहाँ पे यूज की गई हैं, जैसे यहाँ पे एक लिक्विडिटी टर्म यूज की गई है, टेपरिंग, टेपरिंग वर्ड एक यहाँ पे नया यूज किया गया है जो आपने पहले शायद टेपरिंग के बारे में नहीं सुना होगा, repo rate, reverse repo rate, ठीक है, उसके अलावा ट्रेजरी बिल्स, हमारे commercial papers, certificate of deposits, open market operation, G SAP, ये तो सिर्फ कुछ कुछ हैं, कुछ और टर्म्स भी हैं। एक छोटे से एडिटोरियल में इतनी सारी इकोनॉमी की टर्म्स यूज की गई हैं। इसलिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि जब भी आप इकोनॉमीज के आर्टिकल पढ़ते हो या एडिटोरियल सेक्शन पढ़ते हो, उससे पहले आपको इकोनॉमी की टर्म्स पता होनी चाहिए। वो टर्म्स आपको पता होंगी तभी आपको इनका मतलब भी समझ में आएगा। जैसे एक टर्म यहाँ पे यूज की गई है एमपीसी, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। ये कमेटी क्या करती है, कैसे काम करती है, ठीक है। बेस मनी की यहाँ पे एक टर्म यूज की गई है, बेस मनी। बॉन्ड्स जो है यहाँ पे एक टर्म यूज की है, government bonds. Gilt edge bond, मतलब मतलब वैसे तो एक ही होता है, ये दोनों का मतलब एक ही होता है, गिल्ट एज बॉन्ड और गवर्नमेंट बॉन्ड्स का, ये यहाँ पे यूज किया गया है। ट्रेजरी बिल का यहाँ पे वर्ड का यूज किया गया है। उसके अलावा एक टर्म यहाँ पे यूज की गई है variable rate reverse repo, V triple R. अब ये वी ट्रिपल आर क्या है? एक और टर्म यूज की गई है fixed rate reverse repo, F triple R. ये छोटी छोटी टर्म है, आपको इनके बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि ये समझ में आएगा तभी आपको ये आर्टिकल समझ में आएगा। तो इकोनॉमी से डरने की जरूरत नहीं है, अपने बेसिक्स तैयार कीजिए। बेसिक्स एक बार अगर तैयार हो गए, उसके बाद जो मर्जी इकोनॉमी का पूछ लिया, आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। खासकर जो आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की एनसीईआरटी है मैक्रो इकोनॉमिक्स, अगर आप उसको भी एनसीईआरटी को पढ़ लोगे तो बहुत सारी टर्म आपकी वहां पे भी क्लियर हो जाएंगी। और फिर सबकी हेल्प के लिए गूगल तो है ही, कोई चीज़ समझ में ना आए तो झट से उसको गूगल कर लो, आपका पहले दूसरे रिजल्ट में ही उसका मतलब समझ में आ जाएगा। ये तरीका होता है तैयारी करने का। अगर आपको इकोनॉमी पसंद नहीं है तो भी आपको तैयार करना पड़ेगा अगर आप UPSC के लिए तैयारी कर रहे हो तो, क्योंकि इकोनॉमी एक बहुत मेजर सब्जेक्ट होता है। तो इसके अगर आपका हाथ टाइट हो गया, अगर इसकी तैयारी आपकी अच्छे से नहीं हुई, तो अब ये समझ लीजिए आपको ओवरऑल आपके रिजल्ट के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। प्रीलिम्स में तो यहाँ पे 10 प्लस क्वेश्चन, 10 प्लस क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। मेंस में भी आपका जो है जे जी एस पेपर थ्री में कम से कम हंड्रेड वन ट्वेंटी मार्क्स का इकोनॉमी से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो अगर आपका इकोनॉमी सेक्शन वीक है तो भैया इस पे फोकस करना शुरू करिए, एक्स्ट्रा टाइम इसको दीजिए। एक बार थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम देने लगोगे ना, थोड़ा शुरू में दिक्कत आएगी, बोरिंग बोरिंग भी लगेगा, लेकिन धीरे धीरे जब चीज़ें समझ में आने लगेंगी तो सारे कॉन्सेप्ट आपके आपके आंखों के सामने क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। क्योंकि छोड़ के काम नहीं चलेगा। अगर आपको ऐसा लगता है इकोनॉमी को छोड़ देंगे, समझ में नहीं आता है, तो फिर तो आप तो पूरी तैयारी छोड़ दीजिए UPSC की, क्योंकि इकोनॉमी के बिना फिर UPSC की तैयारी पॉसिबल है नहीं। मेजर सब्जेक्ट है ना, तो आप polity, geography, history, economy, environment, इन सब्जेक्ट को नहीं छोड़ सकते। हाँ, साइंस एंड टेक वाले कुछ पोर्शन को आप छोड़ सकते हो, आपकी मर्जी है। खैर आगे बढ़ते हैं। दुनियादारी में क्या है, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, इन्होंने भी यूएसए का डिप्लोमेटिक बायकॉट कर, देखे अभी जो है विंटर फरवरी के महीने में चाइना में विंटर ओलंपिक्स बेसिकली होने वाले हैं। अब यू आपको पहले से अच्छे से पता है कि वेस्ट कंट्री जैसे आपका यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, यूएसए, इनके इनका जो है चाइना के साथ आजकल छत्तीस का आंकड़ा चल रहा है। इसीलिए इन कंट्रीज ने चाइना में अपने जो विंटर ओलंपिक्स है उसको डिप्लोमेटिक बाइकआउट कर दिया। डिप्लोमेटिक बाइकआउट का मतलब यह है कि वो अपने ऑफिशियल्स को वहां पे नहीं भेजेंगे, ठीक है। ये थोड़ा सा आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। क्यों नहीं भेजेंगे? क्योंकि वो कह रहे हैं कि चाइना में जो है ह्यूमन ह्यूमन राइट वायलेशन हो रहा है, खासकर जिंगजियांग प्रोविंस में। जिंगजियांग प्रोविंस में जो उइगर मुस्लिम्स हैं, उइगर मुस्लिम्स को जो है जबरदस्ती पकड़ के डिटेंशन कैंप में डाल दिया जाता है। उनको घरों, उन छः छः महीने, साल साल भर तक उनको घर पे नहीं आने दिया जाता। वहीं पे जो है दिन भर उनके, उन, उनको पढ़ाया जाता है, उनको डी रेडिकलाइज किया जाता है according to China and all that. मतलब लाखों की संख्या में, ऐसा नहीं कि दस बीस लोग पकड़ रखे हैं, अरे लाखों की संख्या में डिटेंशन कैंप बना रखे हैं उनके। जैसे कभी के समय में हिटलर ने बनाए थे जहाँ पे वो जूस को रखते थे, उस तरह के डिटेंशन कैंप है कुछ कुछ, तो जिसकी वजह से इन्होंने चाइना को बाइकआउट कर दिया। तो एक सिंबॉलिकल है, हालांकि ग्राउंड के ऊपर रियलिटी चेंज नहीं होने वाली, लेकिन एक चीज़ तो पक्की है कि देखिए स्पोर्ट्स क्या करता है, स्पोर्ट्स ना दोस्तों सॉफ्ट पावर होती है। सो स्पोर्ट्स से किसी भी कंट्री की सॉफ्ट इमेज दुनिया के सामने नजर आती है। तो चाइना ओलंपिक्स के थ्रू अपनी एक सॉफ्ट इमेज दुनिया को दिखाना चाहता है, तो डेफिनेटली अब वो तो नहीं दिखा पाएगा। एक सिंबॉलिकल जेस्चर है ये यूएसए वगैरह का, और ये कंट्रीज तो वैसे भी यूएसए की खास दोस्त हैं, तो जैसे जैसे यूएसए करेगा ये भी वैसे ही करेंगी। हालांकि जापान ने भी अब तो कह दिया कि वो भी नहीं भेजेगा, लेकिन साउथ कोरिया ने कहा है कि उसको कोई दिक्कत नहीं है भैया, वो डिप्लोमेटिक बाइकआउट नहीं करेगा। हालांकि साउथ कोरिया भी इनका दोस्त है, लेकिन वो अलग बात है। पुतिन और बाइडेन ने यूं यूक्रेन में क्या इशू चल रहा था ये मैंने आपको परसों बताया था पूरा डायग्राम के साथ, आ, के you know के पहले यूक्रेन और चाइना रशिया जो है वो एक यूएसएसआर का पार्ट ही हुआ करते थे। बाद में 2014 में रशिया ने यूक्रेन के ऊपर अटैक करके क्रीमिया पेनिनसुला को अपने कंट्रोल में ले लिया, उसको अनेक्स कर दिया, जिसकी वजह से वेस्टर्न कंट्रीज ने रशिया के ऊपर काफ़ी ज़्यादा you know sanctions लगा रखे थे। अभी फिलहाल वहाँ पे दोबारा से टेंशन हो गई है क्योंकि यूक्रेन का ये और ये जो रशिया का बॉर्डर है, यूक्रेन के बॉर्डर के ऊपर रशिया ने अपने कम से कम एक लाख सैनिकों को तैनात कर दिया है और वो किसी भी समय यूक्रेन के ऊपर अटैक कर सकते हैं। तो मतलब ऐसा मामला इस समय बन रहा है। यूएसए ने साफ साफ कह दिया है कि रशिया को, भैया अगर आपने उनके ऊपर अगर किसके ऊपर अटैक किया यूक्रेन के ऊपर, तो आप ये समझ लीजिए कि आपकी इकोनॉमी को मैं ख़त्म कर दूंगा, आपके ऊपर इतने सैंक्शंस लगाए जाएंगे, आप दुनिया के साथ बिजनेस नहीं कर पाओगे। तो ये दो घंटे की बातचीत हुई थी बाइडेन के बीच में और पुतिन के बीच में, जिसमें उन्होंने ये सारी बातें कही हैं। रशिया का सीधा सीधा सा कहना है कि जो मेरा दिल में आएगा वो तो मैं करूंगा। तो दो घंटे की बातचीत के बाद कोई भी सॉल्यूशन नहीं निकला है, क्योंकि यूरोप चाहता है या अमेरिका चाहता है कि यूक्रेन नाटो का पार्ट बने और रशिया इसके अगेंस्ट में है। तो रशिया का कहना है कि अगर ये न्यू, अगर आपने इसको नाटो का पार्ट बना दिया तो समझ लीजिए मैं सीधा सीधा अटैक कर दूंगा। खैर ये जियोपॉलिटिक्स है, चलता रहेगा। इंडिया के ऊपर इसका कोई ऐसा खा, खास का डायरेक्ट इंपैक्ट नहीं है, तो इसलिए एग्जाम के पर्सपेक्टिव से भी हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता। लेकिन ठीक है, आपको थोड़ा इंटरनेशनल न्यूज़ का भी पता होना चाहिए, दुनियादारी में क्या चल रहा है। उसके बाद बात करते हैं डिजिटल करेंसीज के बारे में। आपका जीएस पेपर थ्री में जो आपका इकोनॉमी वाला सेक्शन है वहाँ से कवर करते हो।
डिजिटल करेंसी, क्रिप्टो करेंसी के बारे में आपने सुना होगा। क्रिप्टो करेंसी दोस्तों जो होती है ना, इसको कोई भी सरकार कंट्रोल नहीं करती है, ठीक है, कोई भी सेंट्रल एजेंसी इसको कंट्रोल नहीं करती है, ना ही इसको कोई अब बनाता है एज सच कि इसी एक जगह पे बैठ के। तो इसीलिए अब सरकार ने क्रिप्टो करेंसी को तो कंट्रोल कर नहीं सकती, लेकिन क्रिप्टो करेंसी के फायदे बहुत सारे हैं, इस डिजिटल करेंसी के फायदे बहुत सारे हैं। तो बात ऐसी है कि यूएसए और चाइना और भी कई सारी कंट्री ऐसी हैं जो अपनी अपनी कंट्री में खुद की डिजिटल करेंसी लॉन्च कर रहे हैं। अब उस, उसका क्या फायदा है? उसका ये फायदा होगा कि इसको वहां के सेंट्रल बैंक्स कंट्रोल कर सकते हैं, रेगुलेट कर सकते हैं, जैसे रुपी को करते हैं, डॉलर को करते हैं। उसी तरह से रुपी और डॉलर की तरह एक डिजिटल करेंसी भी बनाई जाएगी जिसको वहां का सेंट्रल बैंक कंट्रोल करेगा, मतलब आरबीआई कंट्रोल करेगा। तो इसी तरह की एक डिजिटल करेंसी जिसका नाम होगा central bank digital currency, RBI के द्वारा लॉन्च की जा रही है और इसके लिए पूरा प्लान भी बना दिया गया है। लेकिन इसको लेकर थोड़े से डर हैं। कौन सा डर है? साइबर सिक्योरिटी और फ्रॉड, ठीक है, जिसको लेके आरबीआई जो है थोड़ा अभी और ज़्यादा टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर रहा है ताकि ये और ज़्यादा सेफ हो सके। बस इसी के बारे में इतना ही आर्टिकल था और कुछ खास यहाँ पे है नहीं। हाँ, जब ये करेंसी लॉन्च होगी तो इसके बारे में हम लोग बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए मेरे ख्याल से इतने ही आर्टिकल थे। कुछ आर्टिकल आज ऐसे थे जो प्रीवियसली एडिटोरियल्स वगैरह में कवर हो चुके हैं, तो आज दोबारा से उसको नहीं करवाया मैंने ज़्यादा डिटेल में। खैर, तो अगर आप लगातार हमारी एनालिसिस देखते रहोगे तो ये सारे के सारे जो टॉपिक्स हैं ना वो रिपीटेड बार-बार कवर होते रहते हैं और जितना बार भी आप इनको सुनोगे ना उतनी बार आपको ज़्यादा क्लैरिटी होती चली जाएगी। तो दो तीन चार महीने अगर आप लगातार एनालिसिस देख लेते हो तो आपके बहुत सारे टॉपिक्स तो वैसे ही कवर हो जाते हैं। चलिए, तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best and जय हिंद।